Hello friends, MTDiscuss YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में Cetapin XR thousand M G tablet को लेकर बात करने वाला हूँ। ये सेटापिन टैबलेट को किस किस काम के लिए यूज़ किया जाता है, इस टैबलेट का एमआरपी कितना है, किस कंपनी ने बनाती है और ये टैबलेट यूज़ करने का क्या डोज होना चाहिए और ये टैबलेट यूज़ करने से क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, यही सारे बातें इस वीडियो में करने वाला हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो कहना चाहूँगा, ये Cetapin XR one thousand M G tablet किसी डॉक्टर के सलाह से ही यूज़ करना चाहिए और ये Cetapin XR टैबलेट ज़्यादातर मेडिकल शॉप या केमिस्ट्री शॉप में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। और अगर हम बात करें इसका कंपनी की, तो दोस्तों इस टैबलेट को बनाती है इन्वेंटिया हेल्थ केयर लिमिटेड कंपनी ने और मार्केटिंग में है सानोफी कंपनी। और अगर हम बात करें इसका एमआरपी की, तो दोस्तों पंद्रह गोली का एक स्टेप होता है, एक स्टेप का कीमत है सत्तावन रुपये, फिफ्टी सेवन रुपीज़ ओनली और ये कीमत फ्लक्चुएट होते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम देखते हैं ये Cetapin XR one thousand M G tablet में क्या क्या कंटेंट्स का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, कंटेंट्स देखने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। दोस्तों, ये Cetapin XR टैबलेट में जो कंटेंट्स का इस्तेमाल किया गया है वो है metformin hydrochloride prolonged release tablet one thousand M G. इस टैबलेट का इस्तेमाल होता है जैसे कि टाइप टू मधुमेह के लिए और शुगर लेवल को कंट्रोल में लाने के लिए। जैसे हमारे अंदर बहुत सारे लोगों का ही शुगर लेवल का प्रॉब्लम दिखाई देता है और यदि हमारे बॉडी में शुगर लेवल का प्रॉब्लम हो तो कई प्रॉब्लम दिखाई देता है, जैसे कि घने घने पेशाब आना, चेस्ट पेन होना या सर में चक्कर आना या हाथ पैर में दर्द होना या वोमिटिंग महसूस होना। इनमें से कोई भी प्रॉब्लम दिखाई दे सकता है यदि आपके बॉडी में शुगर लेवल का प्रॉब्लम दिखाई दे तो। और उसी शुगर लेवल को कंट्रोल में लाने के लिए यूज़ किया जाता है ये Cetapin XR one thousand M G tablet को। और दोस्तों, ये Cetapin XR one thousand M G tablet ये एक हाई पावर टैबलेट है। दोस्तों, नॉर्मली शुगर लेवल को कंट्रोल में लाने के लिए जो टैबलेट मिलता है उससे कई गुना हाई पावर टैबलेट है ये। और अगर हम बात करें ये Cetapin XR one thousand M G tablet use करने का क्या डोज होना चाहिए, तो दोस्तों किसी डॉक्टर से ही डोज कंसल्ट कीजिएगा, क्योंकि शुगर लेवल को चेक करने के बाद और पेशेंट के कंडीशन के हिसाब से ही डोज कंसल्ट किया जाता है। और अगर हम बात करें ये Cetapin XR one thousand M G tablet use करने से क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, तो दोस्तों इस टैबलेट का कई साइड इफेक्ट है, जैसे कि मतली या उल्टी या मुंह का टेस्ट बिगड़ना या दस्त या पेट दर्द, इसके अलावा भूख कम लगना या पेशाब करने में जलन महसूस होना या धुंधली दृष्टि या सर दर्द या स्किन में लाल चकत्ते पड़ना या पेट में गैस बनना या तेज धड़कन या छाती में दर्द जैसा महसूस हो सकता है। यदि आपको ये Cetapin XR one thousand M G tablet suit ना करे तो। यदि आपको ये Cetapin XR one thousand M G tablet use करने से कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई दे या गंभीर कोई समस्या हो तो आप इस टैबलेट को यूज़ ना कीजिए और तुरंत किसी डॉक्टर से संपर्क कीजिए। तो दोस्तों यही था Cetapin XR one thousand M G tablet को लेकर कुछ जानकारी। वीडियो को पसंद हो तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।